जितेंद्र भाटी के पास चलते हैं पहले, वहां गाजीपुर बॉर्डर पर वो मौजूद हैं। जितेंद्र, बताइए वहां पर क्या है, और जरा वहां के साथ किसान नेता हो तो उनसे भी पूछिए कि लोगों को बड़ी दिक्कत हो रही है जाम में, अब वो क्या कहेंगे इस पर?
बिल्कुल गौर, सबसे पहले आपकी तस्वीरें दिखा दूं। तनवीर जरा तस्वीरें दिखाइए। गाजीपुर बॉर्डर है, दिल्ली और मेरठ के बीच के हाईवे है, नेशनल हाईवे 9, जो कि पहले दिल्ली जाने वाला रास्ता बंद था, अब जो है इसे दिल्ली से मेरठ की तरफ जाने वाला भी बंद कर दिया गया है। और यहाँ किसान जो है सुबह 6 बजे से बैठे हुए हैं। आपका जो सवाल था उसको ले लेता हूँ। यहाँ पर मेरे साथ में भारतीय किसान यूनियन के यूपी अध्यक्ष जो है राजवीर सिंह जदौन मेरे साथ हैं। ये बताइए, सप्ताह का पहला दिन, लोगों की क्या दिक्कत है? क्योंकि लोग तो आप जो है बाहर निकल रहे हैं, किसी का इंटरव्यू हो सकता है, किसी का कुछ भी हो सकता है।
जिनका भी आवश्यक काम है सारे लोगों के लिए रास्ता खुला हुआ है, किसी को नुकसान नहीं होने दिया जाएगा। आम जनता जनार्दन से मैंने अपील की थी, बहुत दिनों से अपील कर रहे हैं लगातार कि एक दिन 4 बजे तक केवल हमको दें, और लोगों ने हमारी अपील को स्वीकार किया है और लोगों ने सहयोग किया है। जनता जनार्दन सहयोग कर रही है। आवश्यक चीज़ें हमने सप्लाई जो भी हमने बहाल कर रखी है, कोई दिक्कत नहीं है। पूरे देश से बेहतरीन खबरें आ रही हैं, पूरे उत्तर प्रदेश से बेहतरीन खबरें आ रही हैं।
अरे इनसे पूछिए जितेंद्र, आपने आवश्यक सप्लाई बहाल कर रखी है, वहां हजारों गाड़ियां फंसी पड़ी हैं, उसमें बीच में अगर कोई मरीज फंसा होगा तो कैसे निकालेंगे उसको?
सरकार के दमन के बावजूद भी आंदोलन सफलतापूर्वक चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं।
इन्होंने कोई उसकी व्यवस्था कर रखी है?
अच्छा ये बताइए मुझे, जब एक तरफ कृषि कानून मंत्री जो हैं वो कह रहे हैं कृषि मंत्री की आइए बात करिए, आपको क्यों नहीं लग रहा कि बातचीत करनी चाहिए?
भाई जिस तरीके वे हवा हवाई बात कर रहे, टीवी पे खड़े हो जाएंगे, मंच पे खड़े हो जाएंगे, बात करिए, ऐसे बात होती है। जिस तरीके से 12 दौर की वार्ता माननीय कृषि मंत्री जी ने करवाई, उसी पैटर्न पे आए ना। हमें बताएं किस जगह जाना, किस तारीख को जाना, किस समय पे जाना है, हम लोग जाएंगे, वार्ता करेंगे। संयुक्त किसान मोर्चे के सारे अधिकारी वार्ता करने को तैयार हैं, लेकिन प्रॉपर उस पर आए जिस तरह से वार्ता हुई है। ये बात तो तब कहते जब अभी तक कोई वार्ता हुई ना होती। इन्हीं के द्वारा वार्ता का आयोजन किया गया, यही अब हवाई बातें कर रहे हैं।
ठीक है, आप बात करते रहिए और तस्वीरें भी दिखाते रहिए।
जिस तरह से आयोजन किया गया उस तरह से बुलाएंगे, वार्ता होगी।
जितेंद्र, मैं आपके पास आता हूं, लेकिन इस बीच सुनीत चोपड़ा इस वक्त मेरे साथ हैं, लेफ्ट पार्टियों की नुमाइंदगी कर रहे हैं पैनल में। सुनीत जी, जब भारत बंद का ये जो ऐलान है, इस पर आप लोगों ने भी समर्थन किया है, क्यों समर्थन किया आप लोगों ने इसका?
जी, क्यों नहीं? समर्थन इसलिए किया है कि 700 किसान लगभग मर चुका है और हमारे 700 साथी लोग जो कि हिंदुस्तान के नागरिक हैं, उनकी इतनी इज्जत ये सरकार नहीं करती कि उनकी जान बचाए। जो लोग आपको रोटी दे रहे हैं, जो लोग हमारे जो हर साल का जीडीपी बढ़ा रहे हैं, और सब तो आपके बैंकों से चोरी करके मोदी जी से बात करके निकले हैं विदेश, और ये लोग कम से कम देश की जो दौलत है वो बढ़ा रहे हैं, आप उनके मरने पे आपको कुछ नहीं होता।
नहीं, मैं आपसे जो सवाल पूछ रहा हूं मेरे सवाल पे नहीं आ रहे।
और ये जो उन्होंने कहा है बात करने, कहां बात करें, कितने बजे करें, आपका सवाल बेकार है।
देखिए, मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं सुनीत जी आपसे सवाल पूछ रहा हूं, ये जो लोगों को दिक्कत हो रही है,
700 हिंदुस्तानी मर चुके हैं, ये युद्ध से कम नहीं है।
ये जो लोगों को दिक्कत हो रही है, ये दिक्कत का जिम्मेदार कौन है? ये जो लोग जाम में फंसे हैं इनके लिए कौन जिम्मेदार है?
लोगों को क्या दिक्कत हो रही है उन्होंने आपको बता दिया, मैंने भी सुना है, उन्होंने आपको बता दिया है कि जिनके जरूरी काम है वो जा सकते हैं।
किसने बता दिया? अगर इसमें कोई मरीज फंसा होगा तो उसके जिम्मेदार कौन होगा उसको हो रही दिक्कत का?
अभी आपके मिस्टर जाधव आपके साथ बोले थे, मैंने सुना है, मैंने सुना है, अभी सुना है, आपके प्रोग्राम पे बताया है उन्होंने।
रेलवे तक रोक, ट्रेनें तक रोक दी गई है। सुनीत जी, जब बीजेपी करती है या कोई ऐसी पार्टी जो आपके खिलाफ है तब तो यह आंदोलन आपको गलत लगने लगता है।
ट्रेनें रोक दी गई हैं, जब सरकार ने ट्रेनें रोकी, जब सरकार ने ट्रेनें रोकी और लॉकडाउन किया था तब आप आए थे सामने।
आज आपका राजनीतिक हित इससे साधा जा रहा है तो आपको यह समझ में आ रहा है कि आंदोलन बहुत अच्छा है। अलग भारत बंद कोई और करे तब आपको गलत लगेगा ये।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।